So hello H N D family एक और न्यू वीडियो के साथ हम आ चुके हैं। तो आज हम बात करेंगे कि things to do before coming Canada कि ये सब थिंग्स है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगी आपके लिए, जो आपको इंडिया में कंप्लीट करके, इंडिया में कंप्लीट करने के बाद ही Canada आना है ओके अभी मैं बोलूँगा कि ये क्यों करना है तो उसके बहुत सारे बेनिफिट्स है जो आपको मे बी अभी नहीं पता चलेगा, लेकिन जब आप Canada आओगे तब पता चलेगा। सो, सबसे पहला थिंग है वो है बॉडी चेकअप। तो यूजुअली बॉडी चेकअप में आपको करवाना क्या है और मैं क्यों बोल रहा हूँ आप कि इंडिया में करवा क्या हो, क्योंकि जैसे आप यहाँ पे लैंड होगे, अगर आप फिट और फाइन नहीं रहोगे तो आप कैसे कॉलेज और जॉब सब मेंटेन कर पाओगे। सबसे पहला पॉइंट है कि आप डेंटिस्ट को दिखा के आओ, पूरा तीत चेकअप करवा के आओ, क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा प्राइस डेंटिस्ट लोग ले गए। अगर आप नॉर्मल चेकअप करवाने भी जाओगे तो आपका अपॉइंटमेंट चार्ज जाएगा मिनिमम थ्री हंड्रेड डॉलर। तो अब आप इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट करोगे तो आपको पता चल जाएगा। तो अगर आपको कोई तीथ में प्रॉब्लम है तो उसको सॉल्व करवा के ही आओ, क्योंकि यहाँ पे जो भी आपको हेल्थ कार्ड मिलेगा उसमें डेंटिस्ट का जो भी चार्ज रहता है वो कवर नहीं होता है। तो सबसे पहला डेंटिस्ट का काम पूरा चेकअप करवा के आओ, और नॉर्मल टेस्टिस है, ब्लड टेस्ट है, प्रेशर टेस्ट है, और पूरा बॉडी चेकअप अपने बेस पे करके आओ और अच्छे से फिट होकर आओ। और अगर जो भी मेडिसिन की रिक्वायरमेंट है वो तो आपको पता है कि बेसिक मेडिसिन कौन कौन सी लानी है। अगर आपको नहीं पता है तो आप हमें इंस्टाग्राम पे डीएम करो, हम आपको पूरा पीडीएफ भेजेंगे कि कौन कौन सी आपको इंस्टा मेडिसिन लेकर आनी है।
तो सेकंड पॉइंट पे हम आते हैं, वो है फोरेक्स कार्ड और कैश। फोरेक्स कार्ड क्यों लाना है? बिकॉज़ फोरेक्स कार्ड में आप अपनी फॉरेन करेंसी रख सकते हो। मतलब आप अभी Canada आ रहे हो इंडिया से तो आप Canada के डॉलर्स अंदर रख सकते हो। अगर आपको कुछ इधर काम लगा एयरपोर्ट पे तो फोरेक्स कार्ड से ट्रांजैक्शन कर सकते हो और कैश रखना है आपको कि अगर फोरेक्स कार्ड भी नहीं चला इन केस या कुछ हुआ तो आपके पास कैश होगा और मिनिमम कैश हज़ार डॉलर लेके आओ आप। हज़ार डॉलर में सब कुछ आ जाएगा आपका और हो जाएगा, सब हो जाएगा इधर हज़ार डॉलर में जब आप इनिशियल पीरियड में आओगे तब। उसके बाद तो जीआईसी और वो सब स्टार्ट हो जाएगा, इसलिए कुछ टेंशन नहीं होगा।
तो क्या उसके बाद जो पॉइंट आता है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बेसिक है लेकिन बहुत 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 ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं इतना प्रेशराइज क्यों कर रहा हूँ इस पॉइंट को, क्योंकि मैंने देखा है बहुत सारे स्टूडेंट का करियर उसकी वजह से सक्सेसफुल होते हुए और बहुत सारे स्टूडेंट लोग का सक्सेस डाउन होते हुए मैंने देखा है। सॉरी मैंने अगर कुछ गलत बोला हो, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट को मैं कहना यही चाहता हूँ कि अगर ये पॉइंट आपने अच्छे से फॉलो कर लिया तो आपके सक्सेस के चांसेस बढ़ जाएंगे और अपना सेविंग भी बढ़ जाएगा। मैंने देखा कि बहुत सारे स्टूडेंट जो पर्सनल फाइनेंस इंडिया से सीख के आते, वो लोग का इम्पैक्ट ही बहुत ही बढ़िया रहता है compare to other normal students. तो आप सीख के आओ कि बेसिक बजट कैसे बनाना है, यहाँ पे बैंक अकाउंट के टाइप्स कौन से है, जैसे कि चेकिंग है और सेविंग अकाउंट है, उसका बेनिफिट क्या है, सब ऑनलाइन मिल जाएगा आपको इन्फॉर्मेशन। जो भी आप बैंक में अपना जी एस अकाउंट खुलवाए उसमें जाके चेक करो, क्योंकि ये है ना फर्स्ट नेशन कंट्री है Canada है जो बहुत ही डेवलप है, आपको पता है। तो ये डेवलप नेशंस में क्या होता है, पूरा इन्फॉर्मेशन आपको इंस्टा ऑनलाइन मिल जाएगा।
आप वेबसाइट पे जाओ, थोड़ा ढूंढो, थोड़ा टाइम निकालो। ऐसे ही आप अभी मुझे लगता है कि जैसे आपका वीज़ा आ गया होगा तो आप घर पे फ्री हो गए तो ट्राई करो, एक्सप्लोर करो। क्योंकि यहाँ पे आपके भी जब यहाँ पे आप आओगे और आप सोच रहे होगे कि मैं किसी को पूछ लूँगा कि भाई ये कैसे हो यहाँ तो गाइज़ ये मत सोचना यहाँ पे किसी के पास भी टाइम नहीं रहेगा। अपना बेस्ट फ्रेंड रहेगा, वो भी अपना टाइम नहीं निकाल पाएगा, क्योंकि उसको भी जॉब करना पड़ेगा, कॉलेज करना पड़ेगा, ऐसा सब कॉन्सिक्वेंस की वजह से अपने आप को खुद से सीखना पड़ेगा। तो मैं यही बोलना चाहता हूँ कि अगर आप यहाँ पे आके सीखोगे तो आपका इतना टाइम वेस्ट होगा। उससे अच्छा इंडिया से ही थोड़ा बेसिक नॉलेज लेके आओ कि भाई अकाउंट कैसे वर्क करता है और सब, और अपना पर्सनल बजट बनाना सीखो कि भाई मैं इतना का ही ग्रोसरी करूँगा, मेरा आउटर एक्सपेंस इतना ही रहेगा, मैं अपने शौक और वो सब अपना क्या बोलते हैं हॉबीज़ को कंप्लीट करने के लिए इतना ही एक्सपेंस करूँगा। क्योंकि एज अ बिगिनर जब आप स्टूडेंट लेवल पे आओगे तो आपका सेविंग बहुत ही कम रहेगा। और यही बोलना चाहता हूँ कि ट्राई करो कि बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे आते हैं, क्लब में जाते हैं और बाहर में जाते हैं और ड्रिंक विंक करते हैं, उसमें बहुत सारा एक्सपेंस हो जाता है क्योंकि यहाँ पे ड्रिंक्स बहुत एक्सपेंसिव रहते हैं। तो मैं बोलूँगा कि इनिशियल पीरियड में आप मत करो, और मैं तो यही बोलूँगा कि ये सब करना नहीं चाहिए, लेकिन फिर आपकी मर्ज़ी है। और मैं अपना क्या बोलते हैं आपका पर्सनल टीचर बनना नहीं चाहता कि ये करो ये मत करो, लेकिन ये मैं बेसिक आइडिया बता रहा हूँ मेरे एक्सपीरियंस से और मेरे सीनियर्स लोग ने मुझे बताया, उसके बेस पे मैं आपको ये वीडियो बना के दे रहा हूँ।
हमारा नेक्स्ट पॉइंट है पब्लिक ट्रांसपोर्ट। पब्लिक ट्रांसपोर्ट अभी मैं कैलगरी में हूँ तो कैलगरी के कैलगरी ट्रांजिट पूरा ऑपरेट करती है ट्रांसपोर्टेशन। तो अब आप जब इंडिया में हो तो आप अपना रिसर्च करके आओ कि कॉलेज से आपका घर कितना दूर है, आपको अगर जॉब पे जाना हो या जॉब मिलनी हो कितने एरिया में हो, अच्छा एरिया हो, वो सब ढूंढ के आओ कि कितने एरिया में कौन कौन सी चीज़ है। बाकी आप अगर रात को आपको बाहर जाना हो, फॉर एग्जांपल अगर आपकी जॉब हो, आप रिटर्न होने वाले हो, क्लोजिंग टाइम है आपका, तो आप ऊबर कैसे कर सकते हो वो सब ढूंढ के आओ। फिर ऊबर कौन कौन सी है, मतलब यहाँ पे बहुत सारी कंपनीज होती है, ऊबर, चेकर, ओला, वो सब बहुत सारी कंपनीज़ है। वो कंपनीज़ का चेक करके आओ, ऐप डाउनलोड करके आओ। और पब्लिक ट्रांसपोर्ट के कार्ड होते हैं यहाँ पे, बस, ट्रेन जो कैलगरी ट्रांजिट ऑपरेट करती है, वो भी आप देख के आओ कि कौन सा कार्ड किधर यूज़ होता है, आप कौन सी बस ले सकते हो, कौन सी ट्रेन ले सकते हो आपकी जगह पे जिधर जाना हो उधर।
तो गाइज़ अभी हम नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं, लेकिन उससे पहले मुझे लगता है हैनिल भूल गया था ये बताना कि जो भी आप अभी पब्लिक ट्रांसपोर्ट का जो भी पास आता है, जैसे हम इंडिया में पास लेते हैं रेगुलर कम्यूट करने के लिए, तो मुझे पता है यूजुअली जो भी बढ़िया बढ़िया कॉलेज रहती है और यूनिवर्सिटी रहती है वो अपनी फ़ीस में ही इंक्लूड कर लेती है उसका चार्ज, और आपको वो पास फ्री में दे देगी। तो जब भी आप Canada आओ अपनी कॉलेज में ट्राई करो कि वो पास का इन्फॉर्मेशन लो अपनी फैकल्टी के थ्रू, जब भी आपका ओरिएंटेशन होगा वो लोग आपको पूरा डिटेल देंगे। तो चेक कर लेना, अगर आपको वो पास फ्री में मिल रहा है तो उसको यूज़ करो और अपना पैसा थोड़ा बचाओ, ओके। तो नेक्स्ट टॉपिक ये है, सबसे बढ़िया है मुझे लगता है कि ये बहुत मैटर करता है। जब भी आप यहाँ पे आओगे ये बहुत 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 मैटर करता है कि सारे घर के बेसिक काम सीख के आओ, पूरा बेसिक काम सीख के आओ। मम्मी से बोलो कि मुझे ये सिखाओ, जैसे कि लॉन्ड्री करना सीख के आओ, छोटा मोटा कचरा उसको अच्छे से कचरा पेटी में डालो। <laughs> मुझे लगता है बहुत लोग को लग रहा है कि ये क्या बोला है, लेकिन ये यहाँ पे बहुत मैटर करता है। क्लीनिंग करके सीखे आओ, घर में कैसे अच्छे से झाड़ू पोछा मारना है और कुकिंग उसके बाद आता है कुकिंग गाइस कुकिंग सीख के आना पड़ेगा, वरना यहाँ पे आप हर रोज़ टिफ़िन मंगवा नहीं सकते क्योंकि यहाँ पे पर थाली मैंने देखा है, गुजराती भाषा में बोलते तो पर डिश पर डिश मैंने देखा है कि सिक्सटीन डॉलर मिनिमम चलता रहता है यहाँ पे। तो आप हर रोज़ तो सिक्सटीन डॉलर पे नहीं कर पाओगे, इससे अच्छा आप ग्रोसरी बाय करो, यूजुअली जो यहाँ पे आके इंडियंस करते हैं, और खुद से खाना बनाओ। तो अभी बेसिक डिश जो भी है वो आपको इंडिया से सीख के आनी है। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि आप बढ़िया बढ़िया साग सीख के आओ, जैसे कि पनीर टिक्का, पालक पनीर, ये सब नहीं। बेसिक फूड जिसके आप सर्वाइव कर सकते हो, ये सब सीख के आओ, बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है। और खाना खाने के बाद उसको आपको वॉश भी करना सीखना पड़ेगा। <laughs> तो डिशेस वॉश करना सीख के आना गाइस, ये बहुत मैटर करेगा। और टू बी ऑनेस्ट ये बहुत इम्पैक्टफुल रहेगा कि जब भी आप, आप यहाँ पे आके, बहुत सारे मैंने देखा है कि यहाँ वेस्टर्न कल्चर में क्या रहता है, पब्लिक है ना वो फास्ट फूड पर ज़्यादा डिपेंड रहती है क्योंकि उन लोग के पास टाइम नहीं होता है। तो आपको ये नहीं करना है। अगर आपको अपनी हेल्थ अच्छे से मेंटेन करनी है, फिट विट रहना है, तो आपको घर का खुद का खाना खाना पड़ेगा, तभी अच्छा रहेगा। आप आउटसाइड फूड कोई कभी कभार यूज़ कर सकते हो अपने एंटरटेनमेंट के लिए कि भाई बहुत बोर हो चुका हो, आज एक मंथ हो चुका है या दो मंथ हो चुके हैं, दो तीन बार अंदर एक मंथ में मुझे लगता है कि एक या दो बार चलेगा बाहर का खाना खाओगे तो। लेकिन ट्राई करना सीख के आओ तो आपको अच्छा रहेगा यहाँ पे। इसलिए बोल रहा हूँ कि सीख के ही आओ अपनी मम्मी से, ओके।
अगला पॉइंट है कम्युनिकेशन स्किल्स। आप इंडिया में हो तो बाहर जाके अननोन पब्लिक के साथ बात करो, अननोन पीपल के साथ बात करो। आप घर पे हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ इंग्लिश में बात करो। इंग्लिश बहुत हेल्पफुल है यहाँ पे आके, इंग्लिश में ही बात करनी पड़ेगी कैनेडियन के साथ। और यहाँ पे कैनेडियन बहुत ज़ोर से इंग्लिश बोल जाते हैं कभी कभी, मुझे भी कोई बार समझ नहीं पड़ती, इसलिए आप वहाँ पे बात कर लो, इंग्लिश में बात करो। और बाकी सीरीज़ देखो, नेटफ्लिक्स पे सीरीज़ देखो, प्राइम वीडियोस पे सीरीज़ देखो, इंग्लिश मूवीज़ देखो, उससे आपका इंग्लिश बेटर होगा और आपको हेल्पफुल रहेगा Canada में।
तो अभी जो नेक्स्ट पॉइंट है वो गाइज आपको देखना है कि नेटवर्क कैसे बढ़ा सकते हैं आप, क्योंकि Canada में आगे नेटवर्क बहुत ही काम आएगा। जैसे कि हम इंडिया में बोलते हैं कि भाई जिसका भी रेफरेंस अच्छा रहेगा उसके बेस पे आपको जॉब अच्छे से मिल जाएगी। तो यहाँ पे जब भी आओ अपने कॉलेज में जाओगे तो आपको फ्रेंड्स मिलेंगे, आप घर पे रह रहे हो तो अपने रूममेट्स होंगे जो टोटली डिफरेंट हो गए आपके लिए, as I say right right. तो उसके साथ कैसे नेटवर्क बढ़ाना है और उसके थ्रू भी आप इजीली पार्ट टाइम जॉब भी मिल सकती है। जैसे कि अगर मेरा एक दोस्त बन गया तो मैं उसको बोलूँगा कि भाई तू जहाँ पे जॉब कर रहा है ट्राई कर कि वहाँ पे कोई जॉब हो तो मुझे पहले इन्फॉर्म कर। और ये कब कर पाएगा, जब आप उस, उसके साथ दोस्ती बढ़ाओगे, नेटवर्क बढ़ाओगे। ट्राई करो बाहर जाके किसी के साथ बात करने के, अननोन पर्सन जो इंडियन लगे या फिर कैनेडियन। कैनेडियन पीपल बहुत ही काइंड रहते हैं, वो लोग इजीली आपके साथ टॉक करेंगे और अगर आप उसको हेल्प के लिए बोलोगे तो वो लोग ऑलवेज रेडी रहेंगे।
तो ट्राई करो नेटवर्क बढ़ाने का। और अभी लास्ट पॉइंट यही रहेगा कि थोड़ा मुझे लगता है बहुत सारे बंदों को ये लगे कि ये क्या सोच रहा है भाई, ये बोल क्या रहा है। तो ये टैक्स टैक्स सिस्टम यहाँ का क्या है वो समझ के आओ। यहाँ पे Canada में डिफरेंट डिफरेंट प्रोविंस में डिफरेंट डिफरेंट टैक्स कट होता है। और जब मैं सोच रहा हूँ कि अभी जो इंडियन स्टूडेंट होंगे वो लोग क्या करेंगे कि भाई यहाँ पे मिनिमम पे सिक्सटीन डॉलर और मैं यहाँ पे बैठा हूँ, मैं मिनिमम पर वीक ट्वेंटी आवर काम करूँगा, ट्वेंटी मल्टीप्लाई विथ सिक्सटीन, तो भाई इतना डॉलर मेरा हो गया, ये मेरा इनकम रहेगा। ऐसा नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे सबको टैक्स पे करना पड़ता है। हाँ जी, स्टूडेंट को भी पे करना पड़ता है, लेकिन अभी मैं आपको एक सीक्रेट बताऊंगा कि ये जो टैक्स कट हो रहा है पूरे ईयर तक, वो आप कैशबैक भी ले सकते हो। कैसा कि यहाँ पे कैनेडियन गवर्नमेंट का रूल है, अगर मिनिमम पे उन लोगों ने सेट किया है कि मिनिमम रेवेन्यू जो भी बंदा इतना कमा रहा है, जैसे कि मैं अगर बोलूँ मेरे को अप्रोक्स एग्जैक्टली अमाउंट पता नहीं, लेकिन अप्रोक्स में ट्राई करूँगा तो फोर्टी थाउजेंड है। अगर कोई बंदा फोर्टी थाउजेंड पर एनम कमा रहा है तो उसको टैक्स रिटर्न मिलेगा, क्योंकि ये बहुत ही मिनिमम कमा रहा है कंपेयर टू अदर गाइज। तो आपको at the end of the year आपको टैक्स रिटर्न फाइल पे फाइल अप्लाई करना पड़ेगा, जिसकी वजह से आपका जो भी टैक्स कट हुआ है पूरे एंटायर ईयर के लिए वो आपको कैशबैक मिलेगा। और आप पैसे ही पैसे फिर इकट्ठा करना है और आपको सिर्फ रखने के लिए जगह ढूंढनी है कि भाई ये पैसे रखूँ तो रखूँ कहाँ पे। तो गाइस ये सब सीख के आओ, बेसिक है, बहुत मैटर करेगा। हम इसीलिए बोल रहे हैं क्योंकि जब आप यहाँ पे आओगे तो आपको बहुत सारे चैलेंजेस ऑलरेडी फेस करने हैं और इसके लिए आपको माइंडसेट स्ट्रांग बना के रखना है। ऐसा नहीं कि यहाँ पे आके आप राजा की लाइफ जीने वाले हो। तो ट्राई करो ये सब स्किल लर्न करके आओ। और स्टिल अगर आपको कोई जगह पे प्रॉब्लम है तो हमें इंस्टाग्राम पे डीएम करो, हम आपको रिप्लाई देंगे। बहुत सारे सब्सक्राइबर को हमने हेल्प किया है और उन लोगों ने हमें बहुत सारा thank you बोला है कि भाई ये मेरा प्रॉब्लम था और उसने सॉल्व कर दिया। तो ट्राई करो हमें इंस्टाग्राम पे कम्यूट करने का, सॉरी कम्युनिकेट करने का, तो आपको हेल्प मिल जाएगी। अभी आपके पास चांस है और टाइम है, यहाँ पे आके नहीं मिलेगा। So I hope you all guys are doing great. And before ending my video, I want to say that please subscribe us, like us and share as much as you can, as we currently need support from you guys. And uh, हमें पता चलेगा कि अगर आप सब्सक्राइब करोगे तो हाँ भाई हम बढ़िया कंटेंट डाल रहे हैं, किसी को हेल्प मिल रही है, किसी को नॉलेज मिल रहा है।
तो हम आपको हम आपके पास से यही एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि भाई सब्सक्राइब कर दो प्लीज़। सो मिलते हैं, okay, take care, bye bye.